90's Kids ने ये गेम तो स्कूल के बाद बहुत खेला होगा पर क्या आप इसके पीछे की कहानी जानते हैं? Early 1980's में एक Japanese विडियो गेम कमपनी Nintendo ने अमेरिका में अपने एक छोटा सा वेर हाउस सेट अप किया एक दिन जब वो Donkey Kong नाम के एक विडियो गेम पर काम कर रहे थे तब उनका Landlord जिसकी बड़ी-बड़ी मूचे थी उनसे पेंडिंग रेंट लेने आया बताया जाता है कि उस Landlord ने मिनोरू आरकावा जो की Nintendo की हेड हुआ करते थे उनकी सबके सामने बहुत बेजती की पर यही वो मोमेंट था जो एक इंस्पिरेशन में बदल गया और मारियो का नाम उस Landlord मारियो सगेल पे रखा गया 2023 में इस गेम को पूरे 40 साल कम्प्लीट हो गए है You can follow us to know more amazing facts like these